हलो वेल्कम बैक फिर से आपका स्वागत है मैं आपसे आज बात करने वाला हूँ पुरुष रुटु निवरुत्ति के बारे में एंड्रो पॉट्स इसके बारे में बहुत कम चर्चा होती है जेंड्स को मतलब पुरुष बाद में कम इच्छा होती है कमजूरी पैदा और इसके वज़य से उसको टेप्रेशन आता है फिर डेप्रेशन आ उसके वज़य से फिर और इक्छा है कम हो जाती है उसके लिए क्या करना है तो उसके बार में आपको बताने मालों आज, तो आपका फिर से एक बार स्वागत है, मेरा नामे डॉक्टर दीपक केड़ेकर, मैं मनोविकार, सेक्स्रोग, सम्मों दथा वैसनमुक्ती तग्यों हूँ, महराष्ट में, अकॉला में और ठाने में प्रैक्टिस करता हूँ, हमा है कि 50-55 साल के उम्र में, ये ज़्यादातर लोगों को मालूम बढ़ता है, तो ये आजकल मेरी इच्छाय कम हो रही है, वो कंप्लेंट कर दे कि कठोरता लिंग में भी आती नहीं है, जितनी चाहिए उतनी, फिर विर्या स्कलन जो होता है, उसमें जोश कम हो जाता है, स्कल जाता है, इसमें अक्सर पाया गया है, मतलब 50-60 प्रतिशत लोगों में कि पवरुशत्व का हर्मोन जो है, टेस्टोस्टेरोन, उसका लेवल, युजिली जो होना चीए, 270 से लेके, 270 नैनो ग्राम पर डेसीलीटर, या एवरेच, 679 नैनो ग्राम पर डेसीलीटर, इतना होन चीए, तो वो कम हो जाता है, और उसके वज़े से हो सकता है, या कुछ लोगों में टेस्टोस्टरोन, नानमल है तभी होता है, तो इसके लक्षन कैसे मालूम पड़ते हैं, कौन से लक्षन है, हम देखेंगे, एक तो क्या है कि लोगों का जीवन का आनन्द कम हो जाता है, उत्सा, जोश, कोई काम में वो कम होता है, लेंगिक वासना कम हो जाती है, निराशा आती है, डिपरेशन आ जाता है, एक तो क्या है कि पचास पच्पन ये उमर जो है, इसमें बच्चे बड़े हो जाते है, फिर उनकी पढ़ाई का टेंशन, बच्चों के, उनको नुकरी जन्दा चालू करना तो उसका टेंशन, उसमें है हाइपरेंशन, डायवितीस, ऐसे कई बिमारी यां चालो हो गए तो उसका टेंशन, वजन कम होना, काम की क्षमता जो है वो कम होना, स्टैमिना कम होना, पत्नी के तरफ आकर्शन कम होना, फिर बदन में ऐसी गर्माहट आना कमजोरी आना हड़ि में पतला पनाता यह जोर कम हो जाता है इसलिए कई बिदी गिरने का chances और fracture होने का chance बढ़ जाता है कि दीन कमक्रति है और फिर उसमें निराशित श्कोफ आ गई तो उसमें फिर जितनी ऐस उतने कठशा नहीं मैं आती नहीं है है और एक बार कभी कटरता नहीं आई और वो फेल हो गया तो उसको लगता है कि अभी मेरी उम्रह खतम होते जा रही है अभी मैं बुड़ा हो गया हूँ और अभी मैं संभोख नहीं कर सकूँगा ये एक बार दिमाग में वीचार आ गया है कि वहाँ से फिर और डिप्रेशन आता है और डिप्रेशन की वज़े से फिर से जोश कम होना शुरू हो जाता है और वो वीशेस साइकल में फस जाता है अब इसके लिए क्या करें इसके लिए है कि सबसे पहले कि उम्रह के हिसाब से इच्छा भले कम होंगी मगर सेक्स जिन्दगी के आखरी तक कर सकते है 80, 95, 90 साल के लोग मेरे पास में आते है और वो सेक्स का जिवन का आनन्द लेते है वो मुझे बूलते रहते तनाव मुक्ते जिवन जेना ची तनाव दिलेना ची और उसके लिए क्या करें उसके लिए जो सामने आया उसको स्विकार करो उसका सामना करो और जो भी जैसा भी प्राब्लम हा रहा है उसको स्विकार करो उसको सामने जाओ टेंशन लेने से कुछ होने वाला है नहीं बच्चों की बड़ाई है आमदनी कम है या बच्चों की शादी करना है ऐसे काफी सारे टेंशन आ सकते है या धन्दे में नुकसा नहीं हो गई है तो उसका सामना करो फिर मन की बात बताने वाले मतलब जिनसे हम शेर कर सके ऐसे आपके दोस से जी दोचा रहते है कि उनके साथ में आप शेर करते हैं तो मन को हलका हो लगता है फिर नशे से दूर होना चाहिए तंबाकू सिगरेट और शराब इसका नशा ये भी उमर में नहीं करना चाहिए कि उसका इफेक्ट सेक्स के उपर होता है लें करते है ते को होता है कि लोगों को इसा लगता है कि अभी उमर हो गई अब ही सेक्स में बेज इंटरेस्टक में है सभयकने गर भी करती है वी बूल दें हुए क्या ये उम्रा है सेक्स करने की पतनी नहीं इसstep पुरू इसको शोकुरेक्षा गरोग सभी कि वह उम्र जादा हो गई है तो क्या होता है कि 80-90 प्रतिशत लोग डॉक्टर की सलाह ही लेते नहीं कि नहीं हमारा सेक्स कम हो गया तो अभी उसके लिए क्या करना तो सबसे पहले जरूरी है कि डॉक्टर की सलाह लेना और आनन्द में जीवन जीना जोश पूर्ण जीवन ज जाना और यह मन में भी नहीं जीना कि मैं अभी मेरी उम्र हो गई है तो अभी मैं सेक्स के लिए कम्जोर हो गया हूं इःदि वह करते हैं और ऐसा बोला जाता है कि and interesting partner पते हुद कोई इंट्रेस्ट है और पार्टनर को एंट्रेस्ट है इंट्रेस्त Estee इंट्रेस्टेभ इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट इन्टर्टनर इस देत वsm गिले सेक्से स्टॉनिक तो धुण कोई इंट्रेस्ट उसमें रहना चाए हम बुड़े हो गए अभी वो क्यों करना है अभी वो करना अच्छा नहीं है अभी यह क्या उम्र है क्या ऐसा किसी ने भी मन में नहीं आनद देना चाहिए और उसका आनंद लेना चाहिए बस इतना ही मुझे बोलना है आपके काफी सारे ऐसे लोग होंगे जिनको यह मालूम करने यह तो जिनको यह मालूम ने उनके लिए काफी फायदे मन यह वीडियो हो सकता है उनको शेयर करो आपके वाट्सैप ग्रूप के ऊपर फेस्बूक के पर शेयर करो आपको अच्छा लागा तो जिरू सब्सक्राइब करो लाइक करो मां बेल का जो चिनना आता है न उस झाल झाल